नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से study quiz with Nirmala YouTube channel पर स्वागत है। अभी मैंने थोड़ी देर पहले चार भागों में चार वीडियो अपलोड की है, जो कि आज हुआ है कलाम pre reet 2.0 उसका पेपर है। एसएसटी हिंदी, संस्कृत, psychology चार अलग अलग पार्ट मैंने अपलोड किए हैं, उन्हें देखकर आप पेपर सॉल्व कीजिए। मैं one by one answer key upload कर रही हूँ। जैसे कि मैं अभी psychology की Answer key लेकर आई हूँ। मैं ये नहीं कहती कि ये बिल्कुल सटीक आंसर है, इनमें से 28 के लगभग आंसर तो बिल्कुल करेक्ट हो, करेक्ट होंगे, लेकिन एक और दो प्रश्न ऐसे हो सकते हैं जो डाउटफुल है, जिसमें आपको भी डाउट हो सकता है और मुझे भी। अब ये देखिए, सबकी जो मानवीय शक्ति है या कह सकते हैं सबके सोचने का तरीका अलग-अलग होता है। तो आप जो कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है उनमें कुछ और सोच रहे हैं, मैंने कुछ और सोचा है, लेकिन 28 तक क्वेश्चन बिल्कुल सही है, ये इसकी गारंटी मैं ले सकती हूँ। तो चलिए देखते हैं आंसर क्या होंगे। पहला प्रश्न है, बांडुरा के अनुसार प्रेक्षण अधिगम में विभिन्न प्रक्रियाएं शामिल है जो एक निश्चित क्रम का अनुसरण करती है। निम्न में से कौन सा क्रम सही है? सही क्रम बताना है। तो बांडुरा ने पहले अवधान प्रक्रिया बताई है, फिर स्मृति, उसके बाद अनुकरण और लास्ट में अभिप्रेरणा। यानी कि एक दो तीन चार ये क्रम से ही दे रखे हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा एक दो तीन चार, यहाँ पर ए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है दूसरा, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार एक शिक्षक का उत्तरदायित्व यह नहीं है। क्या नहीं है, यानी कौन सा उत्तरदायित्व नहीं है एक शिक्षक का? विद्यालय में उपस्थित होने में नियमितता, ये बिल्कुल सही है। विद्यालय में उपस्थित होना, नियमित होना, रेगुलर होना। विनिर्दिष्ट समय के भीतर संपूर्ण पाठ्यक्रम पूरा करना, यानी कि जो समय दिया जाता है उस समय में पूरा पाठ्यक्रम पूरा करवाना, ये भी सही है। माता पिता और संरक्षकों के साथ नियमित बैठक कर बालक की शिक्षण प्रगति से अवगत कराना, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। तो यहाँ पर जो फोर्थ ऑप्शन है वो गलत हो जाएगा। पाठ्यक्रम क्रम का निर्धारण एवं निर्माण करना, ये शिक्षक का उत्तरदायित्व नहीं होता है। एक शिक्षक का पूछा है, अगर यहाँ पर तीन चार शिक्षकों के बारे में पूछा जाता तो हो सकता है ये ऑप्शन सही हो, लेकिन एक शिक्षक का उत्तरदायित्व ये नहीं होता है कि वो पाठ्यक्रम का निर्धारण करे और पाठ्यक्रम का निर्धारण निर्माण करे। तो राइट आंसर यहाँ पर रहेगा डी। अगला प्रश्न देखिए तीसरा, विकास के सिद्धांतों के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? गलत बताना है। विकास वंशानुगत और वातावरण के बीच सतत अन्योन्य क्रिया से होता है। विकास परिपक्वन और अधिगम पर आधारित होता है। विकास केवल परिमाणात्मक प्रक्रिया जिसका मापन किया जा सकता है। प्रत्येक बालक विकास के सभी चरणों से गुजरता है, फिर भी उस उनमें व्यक्तिगत भिन्नताएं पाई जाती हैं। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा होगा बताइए। आ, आपने क्या राइट आंसर किया है? यहाँ पर होगा विकास केवल परिमाणात्मक प्रक्रिया है जिसका मापन किया जा सकता है। ऐसा नहीं है, विकास परिमाणात्मक भी है और साथ में गुणात्मक भी है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है चौथा, उत्तर बाल्यकाल की विशेषता नहीं है। इस अवस्था में बालक सभी आवश्यक मानसिक शक्तियों से संपन्न होता है, किंतु उसका शब्द भंडार सीमित रहता है। यह शारीरिक मानसिक अस्थिरता का समय है जिसमें बालक कल्पना लोक में विचरण करता है। इस काल में बालक नई खोज करने, घूमने की प्रवृत्ति बहुत अधिक बढ़ जाती है। इस अवस्था को खेलने की अवस्था के नाम से भी जाना जाता है। तो राइट आंसर होगा उत्तर बाल्यकाल की विशेषता नहीं है कल्पना लोक में विचरण करना। अगर आपको आगे वाला ऑप्शन यानी आगे वाली लाइन अगर आपको सही भी लग रही है तो आप पीछे वाले के अकॉर्डिंग आंसर सही कर सकते हैं। कल्पना लोक में विचरण करना ये तो किशोरावस्था की विशेषता है। तो राइट आंसर यहाँ पे कौन सा हो जाएगा? बी। अगला प्रश्न है पांचवा, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 यानी एनसीएफ 2005 के संदर्भ में किस कथन से आप असहमत हैं? विद्यार्थी अपने अनुभव के आधार पर अपने लिए ज्ञान की रचना करते हैं। रचनात्मक परिप्रेक्ष्य यह संकेत देता है कि हर विद्यार्थी व्यक्तिगत और सामाजिक तौर पर अर्थ निर्माण करता है। रचनात्मक अथवा जटिल कार्य करने के लिए आवश्यक ज्ञान परिस्थितियों में निहित होता है। रचनात्मक अधिगम की प्रक्रिया एक शिक्षक के इर्द गिर्द घूमती है और वह इसमें केंद्रीय भूमिका का निर्वाह करता है। तो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के संदर्भ में असहमत हैं। तो यहाँ पर डी ऑप्शन राइट हो जाएगा क्योंकि एक शिक्षक के इर्द गिर्द नहीं घूमती है। क्यों? क्योंकि विद्यार्थी खुद अपने ज्ञान की रचना करता है। तो यहाँ पर केंद्रीय भूमिका शिक्षक की ना होकर किसकी हो जाएगी? विद्यार्थी की हो जाएगी। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? डी। हम डी ऑप्शन से असहमत हैं। ओके, अगला प्रश्न है छठा, निम्न में से कौन सा क्रियात्मक अनुसंधान से संबंधित नहीं है? यह विद्यालय में व्याप्त रूढ़िवादी वातावरण को समाप्त करने में सहायक होता है। इसका कार्य क्षेत्र व्यापक होता है और इसमें व्यापक स्तर पर निर्णय लेने हेतु सूचनाओं को संकलित किया जाता है। यह संबंधित उद्देश्य और उसकी प्रणाली में खुले परिवर्तन पर बल देता है। इसमें कार्यकर्ता वैज्ञानिक ढंग से अपनी समस्याओं का अध्ययन, निर्णयन, निर्देशन, सुधार एवं मूल्यांकन करते हैं। यहाँ पर दो ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, पहला और डी, यानी कि ए और डी, लेकिन बी और सी में थोड़ा कंफ्यूजन है, डाउट है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर जो बी ऑप्शन है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न देखिए सातवां, राजस्थान में सीखने के प्रतिफल को निर्धारित मापदंडों के साथ किस शैक्षिक सत्र में शामिल किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा 2017-18। अगला प्रश्न है, बुद्धि को किस योग्यता के रूप में परिभाषित किया जाता है? प्रत्यक्षण की, प्रत्यक्षण करने की योग्यता, समझने की योग्यता, सीखने की योग्यता और जानने की योग्यता। तो बुद्धि को इन चार ही योग्यता से परिभाषित किया जा सकता है। तो राइट आंसर हो जाएगा 1 2 3 4, यानी डी यहाँ पर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, एक प्रविधि जिसमें अनुक्रियाओं का क्रम स्थापित किया जाता है जो अंतिम अनुक्रिया के बाद पुरस्कार लाभ दिलाती है और तत्पश्चात पीछे की ओर कार्य करती है, यह कहलाती है शेपिंग, उद्दीपन नियंत्रण, श्रृंखला और उद्दीपन सामान्यीकरण। तो यहाँ पर उद्दीपन से तो कोई लेना देना है नहीं, इन दोनों में से एक ऑप्शन होगा। तो ज़्यादा करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे सही है शेपिंग, और शेपिंग का आ, कह सकते हैं शेपिंग पर बल किसने दिया था? तो बी एफ स्किनर के द्वारा इस पर काम किया गया था। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या रहेगा? ए। ओके, अगला प्रश्न है दसवां, मैच करना है।
एक तरफ अवधारणाएं दी गई है, एक तरफ मनोवैज्ञानिक दिए गए हैं। मानसिक आयु किसके द्वारा? बीने के द्वारा। बुद्धि लब्धि स्टर ने दी थी, यानी ए में हो जाएगा दो, तो यहाँ पे तो ए में दो ऑप्शन एक ही, यानी कि करेक्ट आंसर बी हो गया। बहुत सारे ऑप्शन इस तरीके से आते हैं कि एक या दो को ढूंढने पर आपका आंसर सही हो जाता है। तो जैसे यहाँ पर एक को ही ढूंढने पर हमारा आंसर सही हो चुका है, यानी कि ए में होगा दो, बी में होगा एक, तीन में होगा चार और डी में होगा तीन, यानी कि करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। ओके, अगला प्रश्न है, निम्न निम्न में से किस अवस्था को अभिप्रेरणा की सर्वोत्तम अवस्था के रूप में समझा जाता है? अंतर्नोद में कमी आना, जिसका उद्देश्य जैविक आवश्यकता को पूरा करना है, जिससे जीव को कार्य करने की ऊर्जा मिलती है, जिससे ऊर्जा मिलती है और व्यवहार को दिशा भी मिलती है। यहाँ पर तीसरा ऑप्शन जिससे जीव को कार्य करने की ऊर्जा मिलती है ये सही है, लेकिन इससे भी ज़्यादा सही है कि ऊर्जा मिलती लेकिन साथ में उस व्यवहार को क्या होती है, दिशा भी मिलती है। तो राइट आंसर हो जाएगा डी। अगला प्रश्न है बारहवां, फ्रायड के अनुसार माता पिता के आदेश की अवज्ञा जैसे निषेधात्मक व्यवहार जिस अवस्था में अत्यधिक प्रकट होता है, गुदावस्था में, मुखी अवस्था में, जेनिटल अवस्था में या लैंगिक अवस्था में। तो राइट आंसर हो जाएगा जेनिटल अवस्था, बी यहाँ पर सही होगा। अगला प्रश्न है तेरहवां, पियाजे के अनुसार निम्नांकित योग्यताओं के उद्गम का सही क्रम क्या है? एकाग्रता, प्रतिज्ञप्ति सोच, अहम केंद्रित व्यवहार, वास्तविकता का मानसिक प्रतिरूपण। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? सबसे पहले क्या बताया था उसने? एकाग्रता, उसके बाद अहम केंद्रित, फिर वास्तविकता और लास्ट में प्रतिज्ञप्ति सोच। तो यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके, यानी कि आ, कौन सा प्रश्न था ये प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर तेरह का आंसर यहाँ पर सी सही रहेगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर फोर्टीन, फोर्टीन का क्या आंसर होगा? फोर्टीन देखिए, आलपोर्ट के अनुसार व्यक्ति के शील गुणों का सही युग्म कौन सा है? तो आलपोर्ट ने पहले कार्डिनल बताया था, फिर सेंटर और फिर सेकेंडरी। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए। ओके, अगला प्रश्न है पंद्रहवा, निम्नलिखित में से किसका संबंध आगमनात्मक तर्कणा से है? पहले से ही अनुमान लगाने की योग्यता, बहुत से प्रेक्षणों से निष्कर्ष निकालना, एक विषय से दूसरे विषय का अनुमान लगाना, इस बात का मूल्यांकन की क्या दो आधार वाक्यों से निष्कर्ष निकलता है। तो राइट आंसर क्या होगा? आगमनात्मक तर्कणा, बी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है, बहुत से प्रेक्षणों से निष्कर्ष निकालना। ओके, अगला प्रश्न है सोलहवां, एक छात्र रात में अपने दोस्त की बारात में शामिल होना चाहता है परंतु उसी समय अपने माता पिता के साथ खरीदारी भी करना चाहता है, इस स्थिति को कहेंगे, यानी कि काम करना चाहता है, द्वंद्व में है कि कौन सा करूँ, ये करूँ या वो करूँ। तो यहाँ पर हो जाएगा उपागम उपागम द्वंद्व, ये यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी विशेषता आकलन की नहीं है? इसमें इसका केवल ज्ञानात्मक पक्ष से है संबंध, आकलन सूचनाओं का एकत्रण है या निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, इसका स्वरूप सुधारात्मक है। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए, इसका संबंध केवल ज्ञानात्मक पक्ष से है, बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि आकलन का संबंध भावात्मक, गुणात्मक इन चीज़ों से भी होता है, क्रियात्मक से भी होता है। तो राइट आंसर यहाँ पर ए होगा। ओके, अगला प्रश्न है अठारहवां, व्यक्तिगत भिन्नता में सम्मिलित क्षेत्रों का सही युग्म है। बौद्धिक स्तर पर आधारित भिन्नता, उपलब्धि में भिन्नता, गतिवाही कौशल में भिन्नता, उपरोक्त सभी। तो सभी चीज़ों में बुद्धि में भी भिन्नता पाई जाती है, उपलब्धि में भिन्नता होती है, उनके कौशल में भिन्नता होती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी। अगला प्रश्न है उन्नीसवां, निम्नलिखित में से कौन से वंशानुक्रम के नियम का संबंध सोरेनसन से है? संतान की शारीरिक रचना व मानसिक गुण उसके माता-पिता से मिलते हैं, भिन्नता का नियम, प्रत्यागमन का नियम, जीव सांख्यिकी का नियम। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा। सोरेनसन ने समानता का नियम दिया था। तो यहाँ पर क्या है, संतान की शारीरिक रचना और मानसिक जो गुण है वो माता पिता के जैसे होना, यानी समान होना, इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर ए। अगला प्रश्न है बीसवां, एक व्यक्ति कुत्ते को बिस्किट देने से पहले बिस्किट के बॉक्स को खड़खड़ाता है। जब व्यक्ति बॉक्स को खड़खड़ाता है तो कुत्ता लार टपकाने लगता है, अतः बॉक्स को खड़खड़ाना है और कुत्ते का लार टपकाना एक प्रकार का है। क्या हो जाएगा यहाँ पर, आप इसको सॉल्व कीजिए। यहाँ पर राइट आंसर होगा सी एस और सी आर, यानी बॉक्स का बॉक्स का खड़खड़ाना सी एस है और कुत्ते का लार का टपकना सी आर है। ओके, ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक बालक का भाषा विकास मुख्यतः निर्भर करता है अभिप्रेरणा पर, अनुकरण पर, अनुबंधन पर या उपयुक्त सभी पर। तो राइट आंसर हो जाएगा सभी पर निर्भर करता है। अगला प्रश्न है बाईसवां, निम्नलिखित में से असत्य कथन का चयन कीजिए। चिंतन एक संज्ञानात्मक प्रक्रिया है। समस्या उस परिस्थिति को कहते हैं जिसके लिए मनुष्य के पास पहले से समाधान तैयार होता है। समस्या समाधान व सृजनात्मक चिंतन के पदों में कोई विशेष अंतर नहीं होता है। एक ही बुद्धि स्तर के बालकों की सृजनात्मकता जो सृजनात्मकता होती है उसमें विभेद पाया जाता है। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा बी, कि समस्या उस परिस्थिति को कहते हैं जिसके लिए मनुष्य के पास पहले से ही समाधान होता है। अगर मनुष्य के पास किसी चीज़ का पहले से ही समाधान है तो वो समस्या कैसे कहलाएगी बताओ। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा बी। अगला प्रश्न तेईसवां, निम्न में से कौन सा संप्रत्यय रचनात्मक वादी पाठ्यचर्या के अनुप्रयोग से संबंधित नहीं है? खोजना, व्याख्या करना, उत्तेजना या फिर मूल्यांकन। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा बी, व्याख्या करना। अगला प्रश्न है चौबीसवां, प्रतिभाशाली बालकों की पहचान करने के लिए हमें सबसे अधिक महत्व देना चाहिए किसको? हाँ सॉरी, वो किसी का कॉल आ गया था। तो चलिए देखते हैं, प्रतिभाशाली बालकों की पहचान करने के लिए हमें सबसे अधिक महत्व किसको देना चाहिए? अध्यापक के निर्णय को, बालक के परिवार की पृष्ठभूमि को, जीविको जीविकोपार्जन के लिए चुने गए व्यवसाय को या फिर वस्तुनिष्ठ परीक्षणों को। तो राइट आंसर क्या है? हमें प्रतिभाशाली बालक की पहचान करनी है तो हम वस्तुनिष्ठ परीक्षणों को महत्व देंगे। राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? डी। पच्चीसवां देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता मुख्यतः अवधान कमी संबंधी विकार यानी कि एडी एस डी ग्रसित बालक की नहीं ब्लैक होकर डिस्लेक्सिया की है? यानी कि उस समस्या को, उस अवधान को ढूंढना है जो डिस्लेक्सिया बालक की है। शब्दों में अक्षरों की स्थिति में उलटफेर कर देना, श्रवण करने में असफलता, कार्य संपादन में स्थायित्व या फिर एकाग्रता में कमी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? डिस्लेक्सिया की ए, शब्दों में अक्षरों की स्थिति में उलटफेर कर देना। ये यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है छब्बीसवां, निम्नलिखित में से कौन सी मंदबुद्धि बालक की विशेषता नहीं है? बुद्धि लब्धि का 25 से 70 के मध्य होना, शैक्षिक रूप से पूर्णतः अशिक्षणीय, असामान्य व अनियंत्रित मानसिक क्रियाएं, बौद्धिक न्यूनता न्यूनता सॉरी। तो क्या हो जाएगा? मंद बुद्धि बालक की विशेषता नहीं है, ये पूछा गया है, तो बताइए। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, बुद्धि लब्धि का 25 से 70 के मध्य होना, क्योंकि 25 से 70 के मध्य मूर्ख बुद्धि, अल्प बुद्धि, उदासीन बुद्धि ये चीज़ें आ जाती है, जबकि मूर्ख बुद्धि सॉरी जो मंद बुद्धि की बुद्धि लब्धि है वो लगभग 80 से 90 के बीच में आती है, यानी कि 70 से 80 के मध्य आती है, और यहाँ पर 25 से 70 दिया गया है तो ए राइट आंसर हो जाएगा। फिर भी आपको छब्बीसवें में डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपके अकॉर्डिंग छब्बीसवें का आंसर क्या होगा। अगला प्रश्न है सत्ताईसवां, निम्न में से कौन सी प्रबलन की प्रस्तुति संबंध सकारात्मक दंड से है? तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा ए, व्यवहार को कम करने के लिए अप्रिय उद्दीपक की प्रस्तुति, ये यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है अट्ठाईसवां, अधिगम की विशेषता नहीं है, व्यवहार में परिवर्तन लाना ये तो है, अधिगम मानव संस्कार और क्षमता में परिवर्तन है ये भी है, अधिगम व्यक्ति में एक परिवर्तन है जो उसके वातावरण के परिवर्तनों के अनुसरण में होता है ये भी है। लेकिन जो सी ऑप्शन है उसको एक बार ध्यान से देखिए, अधिगम का प्रयोग उन क्षमताओं तथा संस्कारों में परिवर्तन के लिए उपयोग होता है जो परिपक्वता के कारण होता है। तो यहाँ पर सी आंसर हो जाएगा, परिपक्व परिपक्वता के होना, जो परिपक्वता से अगर कोई बदलाव होता है तो वो अधिगम के अंदर नहीं आता है। ओके, तो राइट आंसर हो जाएगा अट्ठाईस का सी। उनतीसवां देखिए, कोहलबर्ग के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा नैतिक विकास का स्तर है? ज्ञानात्मक, पश्च रूढ़िगत नैतिक तर्कणा, संवेदी गामक काल या फिर प्रतिकार प्रतिकारात्मक न्याय का नैतिक विकास। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी, पश्च रूढ़िगत नैतिक तर्कणा। ओके, बी यहाँ पर सही होगा। अगला प्रश्न है और अंतिम प्रश्न है, अधिगम के संप्रति निर्माण एवं समस्या समाधान जैसे घटक किसके द्वारा प्रतिपादित किए गए? तो किसके द्वारा समस्या समाधान घटक संज्ञानवादियों के द्वारा किए गए हैं। राइट आंसर होगा ए। ओके दोस्तों, ये तीस प्रश्न है। कमेंट सेक्शन यानी कमेंट में बताए बिना मत जाना कि आपके कितने सही हो रहे हैं। अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे साथ बने बने रहिए आने वाली प्रत्येक वीडियो के लिए। धन्यवाद।